उसके बाद अगर आप पिस इंडरस्टी में अपना नाम बनाने में काम्याब हो जाते है तो यह आपके लिए बहुत ही गर्व की बात होती है वैसे तो आज के समय में बॉलिवुड में एक से बढ़कर एक हैरोईन मौजूद है लेकिन इन ही में से एक हैरोईन है जिसने अपना नाम अपनी मेनत से बनाया है जिहां वो कोई और नहीं बल्की काजोल है जब जब बात खुबसुरत और बोल्डिदा कारा की होती है तो इस लिस्ट में काजोल का नाम नहूँ ऐसा नहीं हो सकता है इन हुने ने फिल्म दिल वाले दुलेहनिया ले जाएंगे में अपनी सिम्रन की एक्टिंग से सब के दिलों को जीता है आज हम काजोल के बारे में नहीं बल्की उनकी खुबसुरत बेचियासा देवगन के बारे में आपको बताने वाले है हॉल ही में उनकी बेचियासा देवगन चर्चा में आ रही है खबर तो ये हैं कि उनकी बेची आसा उन से भी ज्यादा खूबसूरत और बोल दिखने लगी हैं आज हम आपको काजोल की बेटी की कुछ खूबसूरत तस्वीरों से रूबरू करवाने वाले है जैसा कि फिल्म इंडास्ट्री देखने को मिलता है कि शादी होने के बाद भी एक्टर और एक्ट्रिस फिल्मों में काम करने से पीछे नहीं हटते हैं लेकिन अजय और काजोल ने बिल्कुल ऐसा नहीं किया और काजोल फिल्मों से दूर हो गई ताकि काजोल अपनी बच्चों और परिवार का पूरा समय दे सके और शायद यही वो वज़र है इनके बच्चे बिल्कुल डिसेंट वस समझदार हैं आपको बता दे कि कुछ समय पहले ही उनकी बेट यास देवगन की खूपसूर्ती को लेकर लोगों ने खूप चर्चा की है लोगों का कहना ये है कि वे बिल्कुल अपनी मा काजोल पर गई है इस समय यासा देवगन अपनी पढ़ाई पूरी करने में लगी हुई है लेकिन उनके किसी करीबी ने बत्या है कि बहुत जल्द ही उनकी पिता आजय देवगन बॉलिवूर्ड में उनका डेब्यू करवाने वाले हैं अब ये देखना होगा कि वो अपने मा और पिता की तरह अपना नाम बना पती है अपने इंट्रवियू में यासा देवगन ने बत्या है कि वो अपनी मा काजोल की इतरह इंडरस्टी की बड़ी हेरोईन बनकर लोगों को अपना अपना दीवाना बनाना चाहती है वैसे आपको बता दे कि तो वे है सोशल मेडिया साइट्स पर पूरी तरह से एक्टिव रहती है और अक्सर ही अपनी तस्वीरों को अपने फैंस के बिच शेयर करती रहती है दोस्तों आपको काजोल की बेटी कैसी लगती है आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए